नमस्कार, तो आज हम बात करने वाले DHFL that is Dewan Housing Finance Limited के बारे में। DHFL पिछले कुछ महीनों से काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है, उसके रिलेटेड बहुत सारी न्यूज़ और अफवाहें भी बीच में आई थी। तो आज हम बात करने वाले हैं DHFL के बारे में आई हुई एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट के बारे में। तो रिसेंटली DHFL की फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट आई है जिसे KPMG ने बनाया है और उसमें ये क्लियरली साबित हो गया है कि DHFL के प्रमोटर्स ने 20,000 करोड़ रुपए DHFL से अपनी अलग-अलग कंपनीज को ट्रांसफर किए हैं। DHFL के प्रमोटर्स ने कई सारी कंपनीज के जरिए ये पैसा अपनी कंपनीज को ट्रांसफर किया है। इस रिपोर्ट में ये पाया गया है कि DHFL ने 25 ऐसी कंपनीज जिनका प्रॉफिट सिर्फ 1 लाख रुपए के करीब था, उन्हें 14,000 करोड़ का लोन दिया था और बाद में ये पैसा DHFL के प्रमोटर्स की कंपनीज को ट्रांसफर किया गया। तो इनमें से कई सारी कंपनीज ने DHFL को वो पैसा रिटर्न नहीं किया। उसके बावजूद भी DHFL ने उन लोन्स को NPA that is non performing assets में नहीं डाला। वैसे वाधवान फैमिली 2008 में सेपरेट हो गई, जिसमें राकेश कुमार वाधवान को HDIL, जो कि तब रिवेन्यू के हिसाब से इंडिया की तीसरे सबसे बड़ी रियल एस्टेट कंपनी थी, वो मिली और कपिल और धीरज वाधवान को DHFL और कुछ और कंपनीज मिली। तो HDIL की हालत क्या हुई है कि आपको सबको ही पता है। रिसेंटली आपने PMC bank के बारे में सुना होगा कि उसमें क्या हुआ है। PMC bank के लोग फिलहाल 40,000 से ज़्यादा रुपए नहीं निकाल सकते हैं और इसके लिए कोई जिम्मेदार है तो वो है HDIL। PMC ने HDIL को बहुत ज़्यादा लोन दिया था, इवन उनकी लोन कैपेसिटी से भी ज़्यादा लोन दिया था और ये लोन HDIL ने उनको रिपे नहीं किया, जिसकी वजह से PMC काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में आ गई और आम आदमी का पैसा फंस गया, जिसके चलते राकेश कुमार वाधवान को अरेस्ट कर लिया गया है और उनके एसेट्स को भी जब्त करने का काम चल रहा है। राकेश कुमार वाधवान पर कई सारे मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस भी लगाए गए हैं और यहाँ पर सेम चीज़ DHFL में भी होते हुए दिख रही है। DHFL की इस फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट के अनुसार कपिल और धीरज वाधवान ने DHFL से कई सारा पैसा अलग-अलग कंपनीज के जरिए अपनी कंपनीज में ट्रांसफर कर दिया। तो यहाँ पर भी अब डिटेल इंक्वायरी शुरू हो जाएगी और जल्दी कपिल और धीरज वाधवान भी अरेस्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पर इन सारे भाइयों में एक चीज़ कॉमन है और वो है फ्रॉडुलेंट बिहेवियर। इन सब ने बैंक्स का और आम आदमी के पैसों का गलत इस्तेमाल किया है। कुछ लोग बैंक्स के पैसों का और आम आदमी के पैसों का गलत इस्तेमाल करते हैं, जिसका नुकसान बाद में बाकी कंपनीज को भी झेलना पड़ता है। जिन कंपनीज को जेन्युइनली पैसों की जरूरत होती है और जेन्युइनली अपना बिजनेस बढ़ाना होता है, फिर उन्हें भी बैंक से पैसा रेज करने में डिफिकल्टी होती है। अभी जनवरी 2019 में कोबरा पोस्ट ने एक आर्टिकल लिखा था जिसमें उन्होंने वाधवान ब्रदर्स पर यह आरोप लगाया था कि उन्होंने 31,000 करोड़ रुपए अलग-अलग कंपनीज के जरिए अपनी कंपनीज को ट्रांसफर किए हैं और तब से DHFL की शेयर प्राइस काफ़ी तेज़ी से गिरने लगी है और तब से DHFL को काफ़ी लॉसेस भी हो रहे हैं। कोबरा पोस्ट ने ये जब आरोप किए थे तब ये सिर्फ आरोप थे, लेकिन अब फॉरेंसिक रिपोर्ट आने के बाद ये आरोप सही साबित हुए हैं। आप अगर DHFL के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखोगे तो पिछले कुछ टाइम से DHFL को काफ़ी लॉसेस हो रहे हैं। फाइनेंशियल ईयर 2019 के लास्ट क्वार्टर में कंपनी को 2200 करोड़ का लॉस हुआ। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2020 के फर्स्ट क्वार्टर में कंपनी को 200 करोड़ का लॉस हुआ है। तो एग्जैक्टली कोबरा पोस्ट का आर्टिकल आने के बाद ही DHFL को लॉसेस होना शुरू हो गए थे। फिलहाल DHFL पर 93,000 करोड़ का डेट है। रिसेंटली हमने बात की थी कि वो कौन सी कंपनीज है जो कभी भी बैंकरप्ट हो सकती है और उसमें DHFL का भी नाम आया था। तो यहाँ पर DHFL पर 93,000 करोड़ का डेट है, कंपनी को लगातार लॉसेस हो रहे हैं कंपनी की शेयर प्राइस पिछले डेढ़ सालों में छह सौ रुपये से गिरकर सिर्फ बीस रुपये के करीब आ गई है और कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन फिलहाल सिर्फ 600 करोड़ रुपए है। और इसी बीच ये फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट आ गई है, जिसके बाद DHFL का बचना लगभग नामुमकिन है। आपको बता दूं कि इस फॉरेंसिक रिपोर्ट में यह भी पता चला है कि DHFL ने अच्छा खासा लोन सनब्लिंक रियल एस्टेट इस कंपनी को दिया था, जिसे गैंगस्टर इकबाल मिर्ची चलाता है। रिसेंटली 19 अक्टूबर को इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट दैट इज ED ने DHFL के अलग अलग प्रीमाइसेस पर छापे मारना शुरू कर दिया है। तो अल्टीमेट कंक्लूजन यही है कि DHFL का गेम अब लगभग खत्म हो गया है। दिवाली के इस पीरियड में हम आपके लिए बहुत ही खास और अमेजिंग ऑफर्स लेके आए हैं, जिसमें आपको हमारे सारे कोर्सेज पर बहुत ही बेहतरीन डिस्काउंट्स मिलेंगे। इन डिस्काउंट्स के चलते आपको हमारा करियर अपॉर्चुनिटीज इन फाइनेंस का कोर्स बस फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीज़ में मिलेगा। वैल्यू इन्वेस्टिंग का कोर्स जिसकी प्राइस फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी वन रुपीज़ है, वो बस फोर हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ में मिलेगा। और stock market course for beginners छः सौ पचपन की बजाय सिर्फ पाँच सौ पचपन रुपये में मिलेगा। साथ ही आपको हमारे कंबाइंड कोर्सेज पर भी काफ़ी सारे ऑफर्स मिलेंगे। आपको हमारा फंडामेंटल एनालिसिस और वैल्यू इन्वेस्टिंग का कंबाइंड कोर्स 1498 के बजाय बस 1198 रुपीज़ में मिलेगा। और fundamental analysis, stock market course for beginners और वैल्यू इन्वेस्टिंग का कॉम्बो 2153 रुपीज़ के बजाय केवल 1722 रुपीज़ में मिलेगा। हमारे इन कोर्सेज के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। इस तरह के ऑफर्स आपको शायद ही फिर कभी मिलेंगे, तो ये ऑफर खत्म होने से पहले इन ऑफर्स का ज़रूर फ़ायदा उठाइए। और happy Diwali to everyone. Video देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।